हेलो फ्रेंड्स, आज हम HCL TECH के क्वार्टर वन ट्वेंटी टू के रिजल्ट डिस्कस करेंगे। सबसे पहले DIVIDEND देख लेते हैं जो कंपनी ने अपने शेयर होल्डर के लिए रिकमेंड किया है। कंपनी ने अपने शेयर होल्डर के लिए छह रुपये पर इक्विटी SHARE का DIVIDEND डिक्लेयर किया है और इसके लिए जो रिकॉर्ड डेट है वो कंपनी ने बताई है 28 जुलाई 2021। तो चलिए अभी डायरेक्टली रिजल्ट पे चलते हैं हम। देखिए, यह कंपनी के current quarter that is quarter one twenty two के रिजल्ट है। यह पिछले quarter that is quarter four twenty one के रिजल्ट है। यह पिछले साल same quarter that is quarter one twenty one के रिजल्ट है। हम इस क्वार्टर के रिजल्ट को quarter on quarter and year on year basis पे कंपेयर करेंगे कि इस क्वार्टर के रिजल्ट कितने अच्छे हैं, कितने बुरे हैं, और जहां पर जो भी वैल्यू दे रखी है वो दे रखी है रुपीज इन करोड़। तो चलिए सबसे पहले कंपनी की इनकम देखते हैं। इस क्वार्टर की जो टोटल इनकम है वो है बीस हज़ार तीन सौ तेईस करोड़, पिछले क्वार्टर की थी उन्नीस हज़ार आठ सौ पचासी करोड़, पिछले साल सेम क्वार्टर की थी अठारह हज़ार एक सौ सैंतीस करोड़। तो देखिए, यदि हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें कंपनी की इनकम अराउंड 450 करोड़ रुपए इंक्रीज हो गई है and year on year basis पे देखें तो कंपनी की इनकम अराउंड 2200 करोड़ रुपए इंक्रीज हो गई है। तो कंपनी की इनकम क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी and year on year basis दोनों के बेसिस पे अच्छी खासी इंक्रीज हुई है। अभी देख लेते हैं खर्चे। इस क्वार्टर के जो टोटल खर्चे हैं वो हैं सोलह हज़ार दो सौ तेईस करोड़, पिछले क्वार्टर के थे सोलह हज़ार पाँच सौ अठारह करोड़, पिछले साल सेम क्वार्टर के थे चौदह हज़ार दो सौ पचहत्तर crore. And profit before tax है जो कंपनी का इस क्वार्टर का वो है चार हज़ार एक सौ करोड़, पिछले क्वार्टर का था तीन हज़ार तीन सौ सताहठ करोड़, पिछले साल सेम क्वार्टर का था तीन हज़ार आठ सौ बासठ crore. And profit for the period that is profit after tax है जो कंपनी का इस क्वार्टर का वो है तीन हज़ार दो सौ तेरह करोड़, पिछले क्वार्टर का था एक हज़ार एक सौ ग्यारह करोड़, पिछले साल सेम क्वार्टर का था दो हज़ार नौ सौ पैंतीस करोड़। तो देखिए, यदि हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें कंपनी का प्रॉफिट अराउंड थ्री टाइम हो गया है, that is two hundred percent के अराउंड इंक्रीज हो गया। इतना क्यों इंक्रीज हो गया फ्रेंड? देखिए, जो इस पिछले क्वार्टर का टैक्स था कंपनी को वो बहुत ज्यादा लगा था, दो हज़ार दो सौ छप्पन करोड़ का टैक्स पे किया था कंपनी ने, जबकि इस क्वार्टर में आठ सौ सतासी करोड़ है, जबकि इनकम ज्यादा है। तो पिछले क्वार्टर कंपनी को टैक्स ज्यादा लगा था, इसकी वजह से कंपनी का प्रॉफिट थोड़ा सा कम आया था। अदरवाइज भी ज्यादा होता प्रॉफिट इस क्वार्टर का, पर इतना ज्यादा नहीं होता, मे बी बीस तीस परसेंट ज्यादा होता। और यदि हम पिछले साल से कंपेयर करें, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखें तो कंपनी का प्रॉफिट अराउंड टेन परसेंट इंक्रीज हुआ है। तो कंपनी के result profit wise year on year basis पे भी अच्छे हैं और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी काफी अच्छे हैं। अभी देख लेते हैं अर्निंग पर SHARE, जिससे हमें डायरेक्टली पता लग जाएगा कि कंपनी के रिजल्ट इस क्वार्टर के कितने अच्छे हैं कितने बुरे हैं। तो देखिए, इस क्वार्टर का जो बेसिक अर्निंग पर SHARE है वह ग्यारह रुपये इक्यासी पैसे, पिछले क्वार्टर का था चार रुपये छह पैसे, पिछले साल सेम क्वार्टर का था दस रुपये अस्सी पैसे। तो यदि हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें कंपनी का अर्निंग पर SHARE अराउंड सात रुपये पर SHARE इंक्रीज हो गया है।
And year on year basis पे देखें तो कंपनी का अर्निंग पर SHARE अराउंड एक रुपया पर SHARE इंक्रीज हुआ है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर इतना ज़्यादा क्यों इंक्रीज हुआ है? क्योंकि पिछले क्वार्टर में कंपनी को टैक्सेस काफ़ी ज़्यादा लगे थे, इसकी वजह से इतना ज़्यादा इंक्रीज आ गया, क्योंकि इस क्वार्टर में टैक्स नॉर्मल लगे हैं। ठीक है फ्रेंड, पर अर्निंग पर SHARE के पॉइंट ऑफ व्यू से भी हमें साफ साफ पता लग रहा है कि कंपनी के क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी काफ़ी अच्छे हैं and year on year basis पे भी काफ़ी अच्छे हैं। अभी देख लेते हैं फ्रेंड SHARE के फंडामेंटल कैसे है कि हमें इसमें लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो चलिए सबसे पहले कंपनी के सेल का और प्रॉफिट का डाटा देखते हैं पिछले कुछ सालों का। देखिए हम स्क्रीनर डॉट इन साइट पे आ गए हैं, जहां पर कंपनी की सेल का डाटा जून 2010 से अवेलेबल है। तो देखिए जून 2010 में कंपनी की सेल थी बारह हज़ार एक सौ छत्तीस करोड़, ग्यारह में हो गई पंद्रह हज़ार सात सौ तीस करोड़, बारह में हो गई बीस हज़ार आठ सौ इकतीस करोड़, तेरह में हो गई पच्चीस हज़ार पाँच सौ इक्यासी करोड़, चौदह में हो गई बत्तीस हज़ार एक सौ चौतालीस करोड़, पंद्रह में हो गई छत्तीस हज़ार सात सौ एक करोड़, सोलह में हो गई इकतीस हज़ार एक सौ छत्तीस करोड़, सत्रह में हो गई सैंतालीस हज़ार पाँच सौ अड़सठ करोड़, अठारह में होगी पचास हज़ार पाँच सौ उनहत्तर करोड़, उन्नीस में हो गई साठ हज़ार चार सौ सताईस करोड़, बीस में होगी सत्तर हज़ार छः सौ छिहत्तर करोड़, इक्कीस में हो गई पचहत्तर हज़ार तीन सौ उनासी करोड़। तो देखिए फ्रेंड, कंपनी की सेल हर साल बढ़ती ही जा रही है, कोई ऐसा साल नहीं है जिसमें कंपनी की सेल नहीं बढ़ी हो। जहां पे जरूर कम हुई है थोड़ी सी, पर अगले साल थोड़ी सी ज्यादा बढ़ गई। तो देखिए हर साल कंपनी की सेल बढ़ी है। और यदि मैं 2010 से कंपेयर करूं 2021 तक, तो देखिए कंपनी की सेल अराउंड सिक्स टाइम हो गई है पिछले 11 सालों में, 11 ईयर्स में सिक्स टाइम हो गए, तो काफी अच्छी सेल बढ़ गई है। अभी देख लेते हैं प्रॉफिट या अर्निंग पर SHARE, जिससे हमें डायरेक्टली पता लग जाता है कि कंपनी का एक SHARE पहले कितना कमा रहा था और अभी कितना कमा रहा है। तो देखिए जो अर्निंग पर SHARE दो हज़ार दो दस में था कंपनी का, वो था चार पे चौंसठ पैसे, ग्यारह में था पाँच रुपये अठानवे पैसे, बारह में था आठ रुपये चौहत्तर पैसे, तेरह में कंपनी कमा रही थी चौदह रुपये उनचास पैसे एक SHARE, चौदह में तेईस रुपये पच्चीस पैसे, पंद्रह में छब्बीस रुपये दो पैसे, सोलह में उन्नीस रुपये छियासी पैसे, सत्रह में तीस रुपये सोलह पैसे, अठारह में इकतीस रुपये बत्तीस पैसे, उन्नीस में सैंतीस रुपये इकतीस पैसे, बीस में चालीस रुपये पचहत्तर पैसे और इक्कीस में इकतालीस रुपये सात पैसे। तो देखिए हर साल कंपनी का अर्निंग पर SHARE मोस्टली बढ़ ही रहा है, एक दो साल ही ऐसा है जिसमें कम हुआ है, नहीं तो हर साल बढ़ा है। और जहां पे देखिए इकतालीस रुपये सात पैसे है कंपनी का अर्निंग पर SHARE पिछले साल, यह थोड़ा सा कम क्यों है? क्योंकि पिछ, पिछले क्वार्टर मार्च 21 में कंपनी को थोड़ा सा टैक्सेस ज्यादा लगे थे, इसकी वजह से, नहीं तो ये पैंतालीस छियालीस रुपये होता अर्निंग पर SHARE.
तो देखिए फ्रेंड, यदि मैं कंपनी का पी रेशियो निकालूं इसके बेस पे तो देखिए कंपनी के SHARE का प्राइस चल रहा है अभी वन थाउजेंड के अराउंड और चालीस रुपये ले लेते हैं चलिए अर्निंग पर SHARE, तो जो पी रेशियो आएगा कंपनी का वो आ जाएगा पच्चीस। तो देखिए कुछ ज़्यादा महंगा भी नहीं है, ठीक ठाक वैल्यूएशन पे मिल रहा है और कंपनी का प्रॉफिट बढ़ रहा है, कंपनी का सेल बढ़ रही है और कंपनी हर साल अपने शेयर होल्डर को DIVIDEND भी दे रही, दे रही है। देखिए दो हज़ार दस में दिया बाईस परसेंट, चौंतीस परसेंट, इक्कीस, ग्यारह, अट्ठावन, अच्छा खासा DIVIDEND देती है कंपनी। पिछले साल तो काफ़ी दिया कंपनी ने, दो तीन बार दिया कंपनी ने DIVIDEND. एक बार पंद्रह रुपये दिया फाइनल DIVIDEND, नहीं इंटरिम, इंटरिम ही दिया था पहले, उससे पहले दिया था दस रुपये और आ, अभी भी छः रुपये डिक्लेयर किया है, तो काफ़ी अच्छा DIVIDEND दे रही है कंपनी। अभी देख लेते हैं कंपनी के ऊपर कर्जा है कोई या नहीं। देखिए कंपनी के ऊपर छः हज़ार चार सौ बाईस करोड़ का कर्जा भी है, पर इतनी बड़ी कंपनी के लिए इतना सा कर्जा तो कोई बड़ी बात नहीं है। और कंपनी के पास रिजर्व देखिए कितने ज़्यादा है, उनसठ हज़ार तीन सौ सत्तर करोड़ के, इतने ज़्यादा तो कंपनी के पास रिजर्व है, तो कर्जा तो कुछ भी नहीं है उसके मुकाबले। तो चलिए अभी शेयर होल्डिंग पैटर्न भी देख लेते हैं कंपनी का। देखिए प्रमोटर के पास है sixty point three three percent, F I के पास है twenty four point one four percent, D I के पास है ten point five four percent, public के पास है फोर पॉइंट नाइन सेवन परसेंट। तो फ्रेंड शेयर होल्डिंग पैटर्न में कोई प्रॉब्लम नहीं, अच्छी खासी होल्डिंग है प्रमोटर के पास, एफ आई के पास। तो फ्रेंड SHARE के फंडामेंटल देखने पर भी काफ़ी अच्छा SHARE लग रहा है। देखिए प्रॉफिट कंपनी का हर साल बढ़ रहा है, सेल कंपनी की हर साल बढ़ रही है और आईटी कंपनी, आईटी कंपनी का कोरोना के टाइम काफ़ी अच्छा स्कोप लग रहा है और शेयर होल्डिंग पैटर्न में कोई प्रॉब्लम नहीं है। डेप्ट कंपनी के ऊपर थोड़ा सा है और इस क्वार्टर के रिजल्ट भी बहुत अच्छे हैं कंपनी के। तो ओवरऑल कहें तो कंपनी लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी अच्छी लग रही है, आप इसमें आराम से निवेश कर सकते हैं। यदि आपके पास है तो आराम से होल्ड कर सकते हैं, यदि आप इसमें फ्रेश बाय करना चाहते हैं तो फ्रेश बाय भी कर सकते हैं मेरे अकॉर्डिंग तो। पर यदि आप इसमें निवेश करना चाहते हैं तो एक बार खुद भी रिसर्च कीजिए, एनालाइज कीजिए, उसके बाद इसमें निवेश कीजिएगा। Okay, thanks.